नमस्कार दोस्तों, Indian money dot com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. आजकल एक डायलॉग बड़ा पॉपुलर हो गया है कि रिस्क है तो इश्क है, लेकिन जॉइंट अकाउंट में इतने सारे रिस्क है कि डेफिनेटली आपको इससे कभी इश्क नहीं होगा। और आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं एक दो नहीं बल्कि पांच ऐसे रिस्क जो कि एक जॉइंट अकाउंट होल्डर के साथ आते हैं। अगर आप एक जॉइंट अकाउंट खोलते हैं तो आपके ऊपर भी इसकी गाज गिरती है और यकीनन इसका काफी ज्यादा नुकसान भी आपको झेलना पड़ सकता है अगर आपने सही से प्रिकॉशंस नहीं लिए तो। आज हम डिस्कस करेंगे इन डिटेल ये कौन-कौन से पांच रिस्क एसोसिएटेड होते हैं जो कि एक जॉइंट अकाउंट के साथ आते हैं। तो अगर आपका एक जॉइंट अकाउंट है या फिर आप सोच रहे हैं एक जॉइंट अकाउंट बनवाने का, तो उसके पहले ये वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। यकीनन आपको थोड़ा पर्सपेक्टिव मिलेगा, आपको थोड़ा आइडिया मिलेगा कि यदि मुझे जॉइंट अकाउंट खुलवाना चाहिए या मुझे अपने मौजूदा जॉइंट अकाउंट को बंद कर देना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहला जो ड्रॉबैक होता है जॉइंट अकाउंट का वो होता है अगर बाय चांस किसी इंसान का डिवोर्स हो जाता है तो। यदि एक हस्बैंड वाइफ की जोड़ी है और अगर उनका जॉइंट अकाउंट है, और हमारे देश में आज हम सभी को पता है कि मैरिजेस नहीं चल रहे हैं, मैरिजेस काम नहीं कर रहे हैं, बहुत सारे केसेस में मैरिजेस में डिवोर्स हो रहा है जो कि काफी आम हो गया हमारी संस्कृति में आज, जो कि ठीक है चलता है, it's everyone's personal take, तो हम उसके बारे में कमेंट नहीं करेंगे। लेकिन जब बात आती है जॉइंट अकाउंट की, जॉइंट अकाउंट अगर हस्बैंड वाइफ का दोनों का साथ में है तो डेफिनेटली जब बात आती है सेपरेशन की तो ये काफी अगली हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे केसेस में आपकी जो फाइनेंशियल प्राइवेसी होती है वो मे बी लोगों के सामने आ जाती है। आपके हस्बैंड पहले पहले क्या होता है कि हस्बैंड को और वाइफ को पता है, दोनों जॉइंट अकाउंट होल्डर्स को पता है कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस किस लेवल पर हो रहे हैं। लेकिन जब सेपरेशन की बात आती है, हो सकता है अगर कोर्ट में आपका केस हो रहा हो तो हो सकता है कि आपकी डिटेल्स पब्लिक हो जाए, आपके लॉयर्स को पता चल जाए, आपके लॉयर्स से और लोगों को पता चल जाए, तो आपकी फाइनेंशियल प्राइवेसी काफी हद तक खत्म हो जाती है, डैमेज होता हो जाती है। इसीलिए कोशिश करें कि आप एक जॉइंट अकाउंट ना मेंटेन करें अपने पार्टनर के साथ भी, आप दोनों के सेपरेट अकाउंट रखें ताकि आप लोगों का वर्स्ट केस सिनेरियो में ऐसा किसी भी सिचुएशन के साथ आपको डील ना करना पड़े। अगला जो एक रिस्क है जॉइंट अकाउंट के साथ वो होता है कॉन्फ्लिक्ट्स का रिस्क। बहुत सारे बिजनेस हाउसेस में यहाँ पर जॉइंट अकाउंट रखना आम बात होती है। तो बहुत सारे बिजनेस, फॉर एग्जांपल अगर आपका कंस्ट्रक्शन वगैरह का बिजनेस है, तो अगर आप और आपके पार्टनर का एक जॉइंट अकाउंट है तो अगर आप दोनों को साथ में चेक साइन करने का मतलब एक ऑप्शन होता है ना कि दोनों पार्टनर्स को इक्वली एक्सेस मिलता है चेक साइन करने का, पैसे विड्रॉ करने का, ना सिर्फ पार्टनर्स का बल्कि बहुत सारे केसेस में स्पाउस का, सिबलिंग्स का और बहुत सारे अलग-अलग तरह से लोगों के जॉइंट अकाउंट्स होते हैं, हस्बैंड वाइफ के होते हैं, बच्चों के होते हैं, रूममेट्स के भी कई बार जॉइंट अकाउंट्स होते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि आपका कल के दिन आपके रूममेट के साथ, आपके दोस्त के साथ झगड़ा हो गया, तो फिर ये काफी ज्यादा दिक्कत में आपको डाल सकता है, क्योंकि यहाँ पर दोनों के पास इक्वल एक्सेस है पैसे विड्रॉ करने का, डिटेल चेंज करने का और बैंक अकाउंट के साथ छेड़छाड़ करने का। तो ये आपको काफी ज्यादा मुसीबत में डाल सकता है अगर आपका जो साथी जॉइंट अकाउंट होल्डर है अगर वो खुन्नस वाला निकला, अगर उसने आपके ऊपर कोई खुंदक निकाल दी, तो ये आपके फाइनेंशियल्स पर इसका काफी ज्यादा बुरा प्रभाव पड़ सकता है। तो इसीलिए अवॉइड करें जॉइंट अकाउंट को, जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा आपके लिए बेहतर होगा। अगला जो इंपैक्ट होता है एक जॉइंट अकाउंट का वो ये होता है कि टैक्स इंप्लीकेशन की जब बात आती है तो जैसे कि हम सभी को पता है कि जॉइंट अकाउंट में दो मेन तरह के अकाउंट होल्डर्स होते हैं। अगर मिनिमम दो लोगों का अकाउंट है तो एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी। लेकिन जब बात आती है टैक्सेशन की, किसी भी तरह के अगर मान लीजिए कोई हैवी अमाउंट का टैक्सेशन मतलब ट्रांजैक्शन हुआ है तो उसका टैक्स का जो इंपैक्ट होता है वो सेकेंडरी अकाउंट होल्डर के ऊपर नहीं पड़ता है, वो प्राइमरी अकाउंट होल्डर के ऊपर पड़ता है। तो मान लीजिए अगर आप और आपकी वाइफ हैं, अगर ये दोनों का जॉइंट अकाउंट है साथ में, मान लीजिए आपकी वाइफ गृहिणी है, काम नहीं करती है, अगर आप जॉब करते हैं, लेकिन अगर वो इन्वेस्टमेंट्स वगैरह करती हैं तो अगर उनके इन्वेस्टमेंट्स के रिटर्न्स आते हैं उसी अकाउंट में जो कि आप दोनों मेंटेन कर रहे हैं, तो इसका इंपैक्ट आपके टैक्सेशन पर पड़ेगा, आपको उसका टैक्स देना पड़ सकता है। तो इसीलिए कोशिश करें कि दोनों का अलग अलग सेपरेट अकाउंट रखें ताकि दोनों के टैक्सेशन का बोझ आपके अकेले के सर के ऊपर ना गिरे। जो चौथी यहां पर गलती होती है या रिस्क होता है एसोसिएटेड जॉइंट अकाउंट के साथ, वो होता है कि लैक ऑफ फाइनेंशियल प्राइवेसी। अगर आप एक बिजनेस भी चला रहे हैं, अगर आपका एक कंपनी अकाउंट है तो चलिए वो अलग बात होती है, लेकिन अगर आपका मान लीजिए एक पार्टनरशिप फर्म है तो यहाँ पर जितना भी ट्रांजैक्शन हो रहा है, लेन देन हो रहा है, इसके बारे में सारी जानकारी आपके साथ साथ आपके पार्टनर को भी है। तो हो सकता है कि अगर आपका पार्टनर उतना उतना ईमानदार ना हो आपके बिजनेस के प्रति, या हो सकता है कि उसका आगे जाके मन हो अपना खुद का बिजनेस चलाने का, तो उस बंदे को पता होगा कि आपके किस तरह के ट्रांजैक्शंस आते हैं। अगर आपका मान लीजिए बिजनेस अकाउंट में ही आपके पर्सनल अमाउंट्स भी आते हैं तो यहाँ पर आपकी प्राइवेसी नहीं बचती। अगर कल के दिन वो आपको कोई ज्यादा हैवी अमाउंट का उधार मांगेगा तो आप उसको ना नहीं कह सकते, क्योंकि उसको भी पता है कि आपके अकाउंट में इतने पैसे हैं इस वक्त, तो आप उस पोजीशन में नहीं होंगे कि आप उस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को अवॉइड कर पाए। तो इसीलिए अगर आपका प्राइवेट अकाउंट होगा, इंडिविजुअल अकाउंट होगा, तो फिर आपको पता है कि आपके अकाउंट में कितने पैसे। तो कल के दिन अगर आपसे कोई उधार मांगने भी आता है तो आप उसको बोल सकते हैं कि यार मेरे पास अभी इतने पैसे नहीं है भाई, मेरा हाथ थोड़ा टाइट है, मुझे माफ कर दे, तो वो इंसान भी आपकी बात में बिलीव कर लेगा। लेकिन अगर आपका जॉइंट अकाउंट है और मान लीजिए कि अगर मान लीजिए उसको कोई जरूरत आन पड़ी और उसको पैसे चाहिए तो वो डेफिनेटली आपका कंसेंट मांगेगा, लेकिन यहां पर आप ना नहीं बोल पाएंगे। फाइनेंशियल प्राइवेसी आपकी नहीं रहेगी, ना सिर्फ बिजनेस में बल्कि प्राइवेट लाइफ में भी। तो डेफिनेटली आपको जॉइंट अकाउंट भी अवॉइड करना चाहिए। और आखिरी और सबसे बड़ा जो रिस्क होता है जॉइंट अकाउंट्स के साथ वो ये होता है कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री पर इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है अगर आपका साथी अकाउंट होल्डर एक जिम्मेदार अकाउंट होल्डर ना बने तो। मान लीजिए कि अगर उसके चेक्स वगैरह बाउंस होते हैं या फिर उसके ट्रांजैक्शंस वगैरह थोड़े अच्छे नहीं हैं, मान लीजिए आप जितना ईमानदारी से अपने ट्रांजैक्शन को करने की कोशिश करते हैं कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री अच्छा हो, उतना ईमानदार वो इंसान ना हो, तो अगर आप प्राइमरी अकाउंट होल्डर हैं उस अकाउंट के, तो उसका सारा जो इंपैक्ट होता है, स्पेशली आपके क्रेडिट ट्रांजैक्शंस के बारे में अगर मैं बात करूं तो उसका इंपैक्ट पड़ता है प्राइमरी अकाउंट होल्डर पर, प्राइमरी अकाउंट होल्डर के क्रेडिट हिस्ट्री पर। और अगर आपकी एक बार क्रेडिट हिस्ट्री खराब हो जाए तो काफी वक्त लगता है आपको उसको ठीक होने में। क्रेडिट हिस्ट्री की जो सिग्निफिकेंस है वो हम सभी को पता है। अगर आपका Credit Score अच्छा है तो आपको काफी सस्ते दरों पर लोन मिलते हैं, आपको बहुत सारे केसेस में प्रोसेसिंग फी वगैरह वेव ऑफ कर सकते हैं। आप उस पोजीशन में होते हैं जहां पर बैंक से साथ आप नेगोशिएट कर सकते हैं कि इंटरेस्ट रेट कितना रखना है इस पर्टिकुलर लोन पर। इतना ही नहीं, अगर आपका Credit Score काफी कमाल का हो तो आपको बैंक्स रेड कारपेट वेलकम करके बोलते हैं कि आप हमसे आके लोन लीजिए। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके साथ भी ऐसा हो कि आपकी क्रेडिट हिस्ट्री को आप बेहतर करना चाहें, और इतना ही नहीं बल्कि पर्सनल फाइनेंस के बारे में भी आप सीखना चाहते हो, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Financial Freedom app. ये हमारा इन हाउस ऐप है जो छह अलग अलग भाषाओं में मौजूद है। पचपन से भी ज्यादा कोर्सेज इसमें आपको मिल जाएंगे personal finance, career building, business और फार्मिंग के ऊपर। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर ये वीडियो आपको काम का लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।